Hello everyone, this is Anita and welcome back to my channel theknowledgeocean. अभी पूरा विश्व कोरोना वायरस के प्रभाव से पूरी तरह निकला भी नहीं था कि पूरे विश्व को एक और खतरनाक वायरस के मिलने की खबर ने हिलाकर रख दिया है। इस वायरस को zombie virus कहा जा रहा है। यह zombie virus क्या है और इससे मानव जाति को कितना खतरा है, आज की वीडियो में हम इसी विषय पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस खबर पर दो अलग-अलग न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस को देखते हैं। 50,000 years old zombie virus found buried in snow can become a threat to human life. पूरी दुनिया के लिए खतरे की घंटी। ये zombie तो बस एक है, हजारों साल से बर्फ के नीचे छिपे हैं ऐसे कई वायरस। अब देखते हैं कि एक्चुअल में खबर है क्या। A team of European researchers revived 13 active virus stuck under the Siberian permafrost in Russia. Means European researchers ने रूस के साइबेरियन परमाफ्रॉस्ट में 13 एक्टिव वायरस डिस्कवर किए हैं। साइबेरियन परमाफ्रॉस्ट Russia का वह भाग है जो कि परमानेंटली बर्फ से ढका रहता है और यहाँ का टेम्परेचर पूरी साल 0 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है। इन 13 वायरस में से 12 वायरस यहाँ की साइबेरियन वुल्फ की फर में पाए गए हैं और एक वायरस यहाँ की फ्रोजन लेक युकेची अलस के नीचे मिला है। यह वायरस 48,500 साल पुराना है और इस वायरस का नाम Pandora virus है, लेकिन इस वायरस को रिसर्चर्स ने zombie virus का नाम दिया है। अब प्रश्न उठता है कि इस वायरस को zombie virus का नाम क्यों दिया गया? तो इसका कारण यह है कि लगभग 50,000 साल बर्फ के नीचे ढके रहने के बाद जब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने से बर्फ पिघली तो यह वायरस फिर से एक्टिव हो गया। यही कारण है कि इसे zombie virus का नाम दिया गया। इससे पहले भी इस टीम ने 2013 में इस तरह के वायरस को डिस्कवर किया था और ये वायरस 30,000 साल पुराने थे। एक्टिव zombie virus मिलने की खबर से लोगों में एक डर का माहौल है और हो भी क्यों नहीं। अभी तक मनुष्य कोरोना वायरस के डर से बाहर निकला भी नहीं था और अब ये zombie virus का मिलना। लेकिन क्या हमें इतना डर के रहने की जरूरत है? इसका आंसर है नहीं, क्योंकि रिसर्चर्स का मानना है कि अभी तक यह वायरस बर्फ के नीचे कवर था, लेकिन अब जब यह बाहर आ गया है तो बाहर की बढ़ती हुई गर्मी और चेंज एटमॉस्फेयर में ये कैसे रिएक्ट करेगा ये अभी से नहीं कहा जा सकता और इससे मनुष्य के स्थान पर एनिमल्स को ज्यादा खतरा है। अब प्रश्न उठता है कि इस वायरस को बाहर निकलने की आवश्यकता क्यों हुई? तो इस प्रश्न पर रिसर्चर्स का कहना है कि यह खोज ये दर्शाती है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्लाइमेट जिस तरह से दिन रात बदल रहा है तो वो दिन दूर नहीं जब बढ़ती हुई गर्मी की वजह से ये सारी बर्फ पिघल जाएगी और ऐसे ही बहुत से नए वायरस सामने आएंगे। तो जरूरी है कि मनुष्य समय रहते अलर्ट हो जाए और वातावरण के साथ खिलवाड़ को बंद कर दे। और ऐसा किसी एक के सोचने या करने से नहीं होगा, हम सबको मिलकर ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए कदम उठाने होंगे। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.